बॉलिवुड के मिस्टर परफेक्शनिस्ट कहे जाने वाले आमिर खान अपनी तलाग के बाद से ही दंगल गर्ल के संग अफेयर को लेकर अख़बारों और न्यूस चैनल सोशल मीडिया पर छाए ही रहते हैं हलाकि जब भी उनकी दंगल गर्ल से पूछा जाता है तो फातिमा सना शेख इन खबरों को अफवाह ही करार दे देती हैं जी हाँ इनकी शादी की खबरें फिर से चर्चाओं में हैं जिस वज़े से दोनों इन दिनों खूब सुर्खियां बटोर रहे हैं वेल दोस्तों बता दें कि आमिर खान अपनी दूसरी पतनी किरन राव से अलग हो गए हैं इस बात के सामने आने के कुछ दिन बाद ही ये खबर आई कि आमिर खान तीसरी शादी करना चाहते हैं वहीं फातिमा सना शेख ने कुछ दिन पहले अपने और आमिर के रिष्टे को लेकर बहुत बड़ा बयान दिया था जिसके बाद से वे फिर से सुर्खियों में आ गई थी जी हाँ दोस्तों फातिमा ने एक इंटर्वियू के दोरान ये कह दिया था कि दोनों की बीच ऐसा कुछ भी नहीं है लेकिन लोगों का कहना है कि फातिमा ने आधा सच बताया है वेल फातिमा सनाशेख के इस बयान को महज एक अफवाह बताया जा रहा है और इसे पूर्ण रूप से जूठी खबर बताया गया है लेकिन आपको बता दें कि किरन राव से अलग होने के बाद आमिर खान फातिमा सनाशेख के साथ काफी समय व्यातीत करने लग गए है वेल दोस्तों आपको ये वीडियो कैसी लगी कॉमेंट करके जरूर बताये और हमारी ये वीडियो अच्छी लगती हों तो इन्हें लाइक शिर करना ना भूले साथ ही साथ मनुरंजन जगत की चटपटी मसालेदार खबरों को देखने के लिए चानल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए